Hello everyone, good morning, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सभी? आई होप आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो चलिए, सुबह का वक्त है, करीब आठ बज के तीस मिनट का नाश्ता पानी कंप्लीट हो चुका है। इसके बाद नाश्ता पानी पूरा कंप्लीट करने के बाद अपना जो बाकी के extra काम है, Diwali वाली जो cleaning है ना, यहाँ पास मैंने स्टार्ट कर दी है। तो आज सबसे पहले नंबर लगेगा जितने भी घर में किचन की खासकर टोकरियाँ हैं, तो इनको मुझे सारी टोकरियों को करना है साफ़। तो यहाँ पर सबसे पहले तो मैं सारी टोकरियों को खाली कर ली हूँ, जिसमें थोड़ी बहुत चीज़ें रखी हुई थी। और इनको किचन में साफ़ करते तो बनेगा नहीं इतना ज़्यादा ना, सारी टोकरियाँ हैं तो काफ़ी ज़्यादा पानी इधर उधर फैल जाएगा। तो जितनी भी टोकरियाँ मुझे खाली समझ में आ रही हैं, कुछ फ्रिज में रखी हुई हैं तो उनको भी मैंने खाली कर लिया है कि ना सारी टोकरियाँ एक ही साथ ना क्लीन हो जाएं, बाकी के बाद के लिए ना छूटें। तो चलिए, कुछ मैंने फ्रिज में जैसे बता के रखी हुई थी तो इनको भी मैंने खाली कर लिया है। और बाकी का एक और टोकरी है जिसमें सारे स्पैचुला, चम्मच, थोड़े बहुत कुछ मसाले वसाले रखे हुए हैं। तो इस टोकरी को भी यहाँ पास मैं खाली कर लेती हूँ, क्योंकि ये भी काफ़ी गंदी थी। और किचन में मोस्टली ना टोकरियाँ गंदी हो ही जाती हैं बहुत जल्दी से। तो इसमें पेपर डले हुए थे, तो पेपर पहले हटा के चलिए सारी टोकरियाँ यहाँ पास मैंने इकट्ठा कर ली है और ये सारे कंटेनर्स कर देती हूँ साइड में, बाद में इनको बाद सेट करूँगी। तो यहाँ पास मैं वॉशरूम में लाकर रख दी, उनमें पानी डाल दूँगी ताकि अच्छे से फूल जाएँ, तो थोड़ी बहुत इसमें धूल वूल जमी हो। और इसके बाद इसको थोड़े टाइम के बाद साफ़ करूँगी। इसके बाद जितने घर में झूले वूले, फ्लावर पॉट जितने भी हो गए, ये सारी चीज़ें लगी हुई हैं। तो ये आज ना इन सारे का नंबर लगने वाला है धुलाई करने के लिए। तो इन सबको ना निकाल के लेके चलती हूँ, क्योंकि एक दिन तो धुलना ही है। अब छोटे छोटे जो सारे काम है ना अब कंप्लीट करते हैं, क्योंकि बहुत हो गई थोड़ी थोड़ी सी cleaning. अब एक दो दिन में ना पूरा घर का जो काम है वो ख़त्म कर देती हूँ। इधर का जो एक गेट लगा हुआ है तो इसको भी यहाँ पास मैंने निकाल लिया। साथ में जितने भी फ्लावर पॉट आप लोगों ने देख रहे हैं एक एक करके ना सारे निकाल लेती हूँ। कुछ टेडी वाले, कुछ झूले हैं, कुछ जो भी जितने भी घर में चीज़ें लगी हुई हैं तो सारे यहाँ पास निकाल निकाल के रखती जा रही हूँ। और इसके बाद ये कुछ बच्चों के रूम में भी लगा, एक साइड ये फ्लावर पॉट, दूसरा साइड टेडियों का झूला लगा हुआ है, तो इनको भी निकाल लेते हैं। साथ ही साथ ना जो पर्दे हैं इनको भी मैं क्लीन करने वाली हूँ। तो पहले तो ये सारा काम मैं कंप्लीट कर लेती हूँ और इसके बाद ना पर्दे उर्दे वाला काम मैं बाद में करने वाली हूँ। तो इसके बाद इसी के मतलब कल आटा रख के आए थे तो आज ना पीस के आ चुका है, तो इसको भी ना मतलब आटे कंटेनर में डाल देती हूँ, तो क्योंकि एक काम ये भी है और इससे भी छुटकारा मिलता है।
छोटे मोटे घर के ना बहुत सारे काम जो extra काम होते हैं, वो फ़िलहाल ना धीरे धीरे आज वही सारे काम कंप्लीट होने वाले हैं। कंटेनर में यहाँ बस आटा फिल कर दिया है तो दो कंटेनर एक फुल हो गया है, एक थोड़ा सा हाफ़ मतलब थोड़ी सी खाली है, ज़्यादा नहीं। ये बचा हुआ था जो पहले वाला था तो इसको ना ऊपर रख देते हैं तो कि ताकि ये पहले यूज़ हो जाए। और बस क्योंकि अलग से रखेंगे तो कभी कोई कोई कीड़े मकोड़े इसमें फैल जाए, कचरा फैल जाएगा, इसलिए मैंने कंटेनर में ऊपर से रख दिया है। चलिए ये वाला काम भी मेरा ख़त्म होता है आटे वाला और तकरीबन दो महीने के लिए ना फुर्सत हो गए। और इसके बाद ये सारी चीज़ों को ना अच्छे से सर्फ डालकर इनको भिगो देती हूँ ताकि जो इसमें धूल मिट्टी लगी हो ना इसलिए फटाफट से निकल जाए। और इनको ना साफ़ करना बहुत आसान है, बस पानी में डालो, थोड़ा सा सर्फ डाल के भिगो कर और साफ़ पानी से दो तीन बार निकाल दो तो ये आराम से ना साफ़ हो जाते हैं, इनको बिल्कुल भी साफ़ करने में कठिनाई नहीं होती है। चलिए यहाँ पास मैंने फुला दिया है इनको पानी में भिगो कर और थोड़ा सा उलट पलट कर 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 इनको ना साइड में निकाल लेती हूँ और एक एक चीज़ें सारी ना साफ़ करती चलती हूँ। तो पहले तो सारे फ्लावर अच्छे से साफ़ कर लेती हूँ और ये बहुत जल्दी से साफ़ हो गए, बस सर्फ से मैंने निकाल के ऐसे रखती गई हूँ। और जैसे कि इनको ना अब बहुत टाइम तक पानी में भिगो कर रखेंगे ना, जो इनमें मोतियाँ लगी हुई हैं फिर इनका कलर निकलने लगता है, फिर अजीब सफ़ेद सफ़ेद सी हो जाती हैं, अच्छा नहीं लगता। इसीलिए बस इनको पानी में डुबो कर थोड़ी देर मतलब अधिक टाइम के लिए डुबो कर नहीं रखना है। इसके बाद सब सारी टोकरियाँ हैं, इनको बस उसी सर्फ के पानी में भिगो भिगो कर अच्छे से ना ब्रश से साफ़ करती जा रही हूँ। तो चलिए यहाँ बस सभी टोकरियाँ अच्छे से साफ़ हो चुकी हैं क्योंकि काफ़ी गंदी हैं बहुत दिनों के बाद, बल्कि जो ब्लू वाली टोकरी है इसको तो मैंने कुछ टाइम पहले ही साफ़ किया था, साथ में जिसमें बर्तन मैं रखती हूँ धुल के, इसको भी मैंने लेके आई थी, इसको भी अच्छे से साफ़ कर लिया है। आप एक टोकरी में ना सारे फ्लावर, सारे जो झूले वूले हैं, इस सभी चीज़ों को एक टोकरी में रख देंगे। और टोकरी में रखने से क्या है कि इनका पानी भी निकल जाएगा और फिर इनको छत में डाल के डाल के आऊँगे, बहुत जल्दी से ना धूप में सूख भी जाएँगे। तो चलिए बस कपड़े उपड़े आज नहीं धुलना है, कपड़े वाला काम भी कल देखेंगे। और बाकी के जो extra ये सारे काम है ना आज मैं कंप्लीट कर लेती हूँ। तो चलिए फटाफट से ना टोकरियों को साफ़ पानी में डुबो डुबो के निकालती जा रही हूँ। और यहाँ पास तकरीबन सभी टोकरियाँ हो चुकी हैं साफ़, क्योंकि ये भी काम है, घर तो साफ़ इंसान करता ही है, बाकी के छोटे मोटे काम होते हैं, बहुत सारे काम हो निकल के आते हैं जो extra काम होते हैं।
तो चलिए यहाँ पास मैंने कुछ पर्दे भी आज साफ़ कर लेती हूँ, पूरी जगह के तो नहीं, पर जो बीच बीच के पर्दे लगे हैं, जैसे कि अंदर वाले रूम के हो गए, किचन के हो गए, जो बीच के पर्दे हैं उनको साफ़ कर लूँगी, डोर के हो गए, बाहर वाले डोर के, जो बाहर बाहर की खिड़कियाँ हैं उनमें फ़िलहाल अभी उनको नहीं साफ़ करने वाली। जब उनकी पूरी घर की cleaning हो जाएगी तो उसी दिन साफ़ करके फिर उसी दिन उनको पर्दों को लगाना भी पड़ेगा। तो चलिए इधर ना इसमें से निकल नहीं रहा था तो अच्छे से इसको निकाल कर और पर्दे को भिगो कर थोड़े टाइम के लिए रख दूँगी और इनको भी जल्दी से साफ़ कर लेती हूँ। तो हाथ से ही साफ़ करने वाली हूँ, मशीन वशीन से नहीं, क्योंकि थोड़ी थोड़ी करके ना पर्दे मैं दो तीन दिन में इसे क्लीन कर लूँगी। तो हाथ हाथ से ही, मशीन से साफ़ करने से है थोड़ा सा ट्रिक यूज़ करना पड़ता है, नहीं तो सारे जैसे कि हम पर्दे लगाते हैं एंगल तो सारे टूट जाते हैं। चलिए इधर का निकाल लिया, साथ ही साथ ही हॉल का भी मैं निकाल ही लेती हूँ, क्योंकि अभी यहाँ का फ़िलहाल कोई आ, ऐसा है नहीं कि नहीं लगे रहेंगे तो अच्छा नहीं लगेगा या ज़रूरी है, आ, तो इसीलिए यहाँ का भी निकाल के मैं साफ़ ही कर देती हूँ। तो इधर के पर्दे हैं, बच्चों के रूम के, किचन के, ये सारे फ़िलहाल मैं साफ़ कर देती हूँ। तो यही सारी दिवाली में जो cleaning होती है ना, जो डेली के काम तो रहते ही हैं, मगर दिवाली में extra cleaning बहुत सारी हो जाते हैं काम। काम अभी तो पर्दे सर एक एक काम करना पड़ता है। आप कितना भी साफ़ सफाई करो, मगर जो दिवाली वाली cleaning होती है ना, उसमें थोड़ा सा ना अलग ही होता है। चलिए यहाँ पर बड़ा सा मैं टफ निकाल ली हूँ, क्योंकि छोटे वाले टफ में ना बनता ही नहीं इतने सारे पर्दों को भिगोने के लिए। तो बड़ा वाला यहाँ पर निकाल कर सर्फ में डालकर थोड़े टाइम के लिए ना भिगो कर रख दूँगी, फिर इनको अच्छे से पानी से खंगाल लूँगी। तो इनको तकरीबन मैं आधे घंटे के लिए छोड़ दूँगी। इसके बाद जो अपने घर के काम है बाकी वो मैं फटाफट से निपटाने वाली हूँ, क्योंकि कितना भी साफ़ सफाई कर लो मगर जो डेली का काम है वो कंप्लीट करना ही पड़ता है। इसके बाद मैं आप लोगों से सीधे शाम को मिल रही हूँ, पाँच बजे का टाइम है। यहाँ पास ना जो टोकरियाँ हमने साफ़ करी थी और जिसमें कंटेनर कंटेनर सारी चीज़ें रखी थी, तो इनको ना पहले की तरह सेट भी कर देती हूँ, क्योंकि सारे कंटेनर्स ना ऐसे ही रखे हुए थे और जैसे खाली कर कर रख दिया था और ना फैला फैला किचन दिख रहा था, सेट नहीं, तो इसीलिए मैं इसको साफ़ करके इसमें पेपर डाल लिया है और फ़िलहाल टोकरियाँ अच्छे से साफ़ मैंने सारी कर ली हैं और जो यूज वाली हैं उनको फ़िलहाल यूज़ कर लेते हैं। जो extra वाली टोकरियाँ रहती हैं तो उन सभी टोकरियों को एक साथ करके रख दूँगी। जब सब्जी वब्जी आती है ना, जब ज़्यादा आवश्यकता पड़ती है, जैसे कि ठंडियाँ अभी आ जाएंगी ना, तो ठंडियों में फिर फ्रिज में ना सब्जियाँ नहीं रखी जाती हैं।
तो फिर टोकरियाँ ज़्यादा काम आती हैं सारी सब्जियों को रखने के लिए। इसके बाद ये तीन वाली जो टोकरी है, इसमें भी पेपर डाल के इसमें आलू और प्याज यही सारी चीज़ें रखी रहती हैं। तो इसमें ना सारी चीज़ों को, सब्जियों को रखना भी है, क्योंकि आलू तो मैं ऐसे ही पॉलीथीन में भरकर और जो बड़ी सी टोकरी में ना प्याज रख दी थी। तो फ़िलहाल इसमें सेट कर देती हूँ सारी चीज़ों को तो आलू पॉलीथीन से इसमें सेट कर दूँगी, क्योंकि अब फ़िलहाल टोकरियाँ साफ़ हो चुकी हैं। बस दिवाली के एक दो दिन पहले ऐसे सब में हाथ मार लेना है, क्योंकि एक बार अच्छे से साफ़ हो गई है तो अब मतलब इतनी ज़्यादा गंदी नहीं होने वाली है कि अच्छे से पूरा आ, सभी चीज़ को हटाकर साफ़ करना पड़े। तो नीचे वाले में मैंने डाल दिया है आलू और दो ऊपर और बीच वाले में डाल देंगे प्याज। प्याज थोड़ा सा ना ज़्यादा निकाल के रखते हैं क्योंकि प्याज थोड़ी सी घर में ना ज़्यादा ही यूज़ होती है। बाकी के जो खाली टोकरियाँ हैं उनको अभी मैं आगे दिखाती हूँ उनको सेट करके ना रख देने वाली हूँ। तो प्याज ना मैं छाँटती जा रही थी क्योंकि प्याज के जो पत्ते थे ना वो काफ़ी निकल रहे थे। तो इसीलिए एक एक प्याज सारी चीज़ों को छाँट के यहाँ पास रख रही थी और यहाँ सेट कर दिया है। बाकी के बचती है ये ब्लू वाली टोकरी। तो पेपर तो मैंने सब में डाल दिया। पेपर डालने से क्या है कि इतना ज़्यादा टोकरियाँ गंदी होती नहीं है। बस जब मन मर्ज़ी हो तब जो चीज़ें इसमें रख लो, नहीं आवश्यकता है तो कम से कम गंदी नहीं होती है। इसमें मैंने सारी ना extra टोकरियाँ रख दी हैं और बस जब आवश्यकता होगी तो निकाल लेंगे। इसके बाद फिर आ गई थी छत जो हमने पर्दे साफ़ करे थे। वो सूख गए हैं तो इनको फ़िलहाल ना मैं यहीं फ़ोल्ड कर लेने वाली हूँ। मौसम बहुत बाहर का अच्छा था, बच्चे भी बैठे हुए थे यहीं पास और नीचे का फ़िलहाल ना काम थोड़ी बहुत जो भी था वो ख़त्म ही हो गया है। वैसे तो काम कभी नहीं ख़त्म होता, चलता ही रहता है। तो फ़िलहाल ना सारे पर्दे पर्दे यहीं पास मैं फ़ोल्ड करके लेके जाऊँगी। और बस दो तीन इधर डले थे, तीन इधर, बाकी के दो उधर, एक और और जो झूले वूले मैंने साफ़ किए थे ना, वो सब डले थे। मैं शाम को ही सारे चीज़ निकाली हूँ और कपड़े जो थे डेली वाले, वो मैंने आज नहीं साफ़ किए थे, क्योंकि यही सारे काम करते करते ना काफ़ी टाइम हो जाता है और बाकी के घर की cleaning, ये सारा काम करो ना तो कितना जल्दी टाइम निकल जाता है, पता ही नहीं चलता। छोटे से दिन होते हैं, शाम का जो टाइमिंग होता है ना, वो बहुत जल्दी टाइम निकल जाता है। इसके बाद मैं सीधे आप लोगों से नेक्स्ट मॉर्निंग सुबह सुबह मिल रही हूँ और फिर रात में मैंने कोई भी वीडियो शूट नहीं की तो यहाँ पर चल रही है ब्रेकफास्ट बनाने की तैयारी। तो पालक की सब्ज़ी या पालक यहाँ पर मैं कट कर रही हूँ। पालक कल लेके आए थे दो गड्ढे, एक तो मैंने कल रात में बना ली थी और एक रखी हुई थी। तो अगर ये दोपहर तक मैं मैं इसको वेट करती दाल के साथ बनाने के लिए तो ये ख़त्म ही हो जाती। इसलिए मैं इसका ना कुछ और बनाने वाली हूँ जो आगे आप लोग अभी देखें, वीडियो में देखेंगे। तो चलिए यहाँ पास आ, मैंने पालक को रख दिया कि थोड़ा सा ये पक जाए, कच्ची ना रहे। और एक साइड मैंने रख दिया था सोयाबीन बड़ी को फूलने के लिए, मतलब थोड़ा सा पानी गर्म कर कर उसमें सोयाबीन की बड़ी डाल दी है। पालक पक चुकी है। यहाँ पास मैंने जितना मुझे ब्रेकफास्ट में आटा लगने वाला है ना उतना आटा ले लिया है और पालक डालकर मिक्स कर लूँगी। तो ये पालक वहाँ पराठे पूड़ियाँ, रोटियाँ, जिसको जो भी मर्ज़ी हो बना सकते हैं। तो यहाँ पास ना पालक भी ऐसे यूज़ हो गई और थोड़ा सा बच्चों के लिए अलग सा ब्रेकफास्ट भी हो जाएगा। तो चलिए आटा गूँथ कर ढक कर रख देंगे और तकरीबन आठ बजे का टाइम है। खाना पीना मेरा का, मतलब बना कर रख दूँगी, फिर जिसको जब भी ब्रेकफास्ट करना होगा तो होता रहेगा। इसके बाद आज चल रही है रैक की cleaning. ये जो ऊपर का रैक होता है, वॉशरूम के ऊपर का रैक बना हुआ है, ये काफ़ी टाइम से जब से हमने इसमें सामान रखा ना, जब से निकाल कर साफ़ ही नहीं किया था। तो दो लोगों को बुला लिए हैं यहाँ पास, मतलब कॉलोनी में ही रहते हैं, लेबर हैं, जैसे कल यहाँ काम चलते हैं। तो संडे है, छुट्टी थी तो खाली थे, तो सबको थोड़ा थोड़ा काम करवा के जो भी है वो काम करवा लेते हैं। तो यहाँ पर पहले पूरा सामान निकलवा के अच्छे से रैक को साफ़ सुथरा करवा के, पोछा झाड़ू करवा के, इसके बाद सारी चीज़ों को ना सेट कर, फिर से वैसे कर दिया। जो फेंकने वाली चीज़ थी, अधिकतर ना फेंकने वाली ही चीज़ थी तो फेंक दिया। इसके बाद आज इनको पकड़ा गया है कि सारे फ़ैन साफ़ करने के लिए। तो दो हो चुके हैं, एक बच्चों का रूम का, एक जो टीवी के पास फ़ैन लगा हुआ है। तो एक एक करके ना सारे फ़ैन, क्योंकि फ़ैन बहुत जल्दी बहुत ज़्यादा गंदे थे और मुझसे ना होती नहीं क्योंकि सीढ़ी में चढ़कर साफ़ करना अकेले के बस की बात नहीं है। तो चलिए आज फ़ैन साफ़ हो जाएँगे, कल मैं पूरा घर झाड़ कर और क्लीन कर लूँगी। तो कल मेरी जो Diwali की cleaning है वो ख़त्म हो जाएगी, क्योंकि बहुत हो गया, पूरा घर धूल धूल सा अजीब अजीब सा रहता है। जिस दिन Diwali से cleaning साफ शुरुआत कर दो। वैसे भी आज रैक साफ़ हुआ है ना, तो पूरा घर में धूल फैली हुई है। बस इस ब्लॉग को ख़त्म करेंगे, मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट ब्लॉग।